नमस्का दोस्तों श्रागच्छे Quick Software मां चलिए हम आद बता आते हैं कि WebICO के Software में कौन सी requirement होनी चाहिए और कौन सा Software है जिनसा आप setting कर सकते हैं ठीक है तो चलिए हम आद बात करते हैं Hyper Software के बारे में तो दोस्तों Hyper Software क्या है उसमें आपका CPUA या laptop पर उसका port डिस्प्ले करता है और उसके port उपर कौन सी data rate है और कौन सी hardware communication के लिए use होता है तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आप hyper terminal डाउनलोड कर सकते हैं और किस तरह से software पर configure कर सकते हैं तो दोस्तो पहले आपको अपने computer में से browser open करना है ठीक है यहां पर और यहां पर आपको यहां पर लिखना है terminal जो पहली जो लिंक है तर्मिनल वी वन डोट नाइन वी तो दोस्तो जैसे ही आप google पर लखेंगे terminal v1.9b by br.y++ जैसे आप लखेंगे टाइप करके इंटर कीज़ें जैसे ही आप इंटर करेंगे यहां पर पहली लिंक मिलेगी terminal-google site आपको इस लिंक पर click करना है जैसे ही आप link पर click करेंगे यह website open होगी तो दोस्तो नीचे scroll करके last में यह click to download की यहां पर link है यहां पर आपको click करना है जैसे ही आप click करेंगे यहां पर एक zip file डाउनलोड होगी यह रही ठीक है यहां पर download हो रही यहां पर आप show ल करके download डेक साथ है जैसे ही आप यहां पर open करेंगे यहां पर है terminal ठीक है यहां पर show in folder जैसे हैं आप show in folder करेंगे यहां पर यह जी फैल है आपको यहां पर first call extract करने तो यहां पर right click करके extract फैल किजिए ठीक है यहां पर extract में यहां पर आपको ok डेना है जैसे ही आप extract कर लेते हैं तो यहां पर एक folder generate होगा terminal 20141030 के नाम से जैसे है आप folder को open करेंगे यहां पर एक terminal की application आ जाएगी ठीक है यहां पर application पर आपको right click करके open करना है जैसे ही आप open करेंगे यहां पर इस तरह से यह application रन हो जाएगी तो यहां पर दोस्तों यहां पर अलग अप्शन दिस्पले हो रहा है connect, re-scan, help, about यहां पर इस menu में से आपको सिर्फ connect option का ही यूज करना है और यहां पर दिखा रहा है COM port तो यहां पर COM port सिलक करेंगे जैसे हैं तो यहां पर अभी इस computer में है की COM है यानि की COM 1 और आपके laptop या desktop में यहां पर option आए जाए यहां पर दिस्पले हो जाएगा और उसके बाद ए बोर्ड रेट तो दोस्तों आपको यहां पर अलग अलग सेटिंग करके दिखना पड़ेगा ठीक है पहले यहां पर चोईच सो करके यहां पर connect करने का जैसे हैं करे तो यहां पर दिस्पले में उसका जो वाइट होगा 50 kg 100 kg 1000 kg वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा यहाँ पे यह 2400 bit में नहीं डिस्प्ले हो रहा है तो यहाँ पे पहले disconnect कीजिए और उसके बाद में यहाँ में से यहाँ पे यहाँ जे ओप्सन है यहाँ पे कोई भी एक सिलेक्ट करके 1 by 1 चेक कर सकते हैं अभी में 9600 पे सिलेक्ट करके में connect करता हूँ तो जो भी वाइट होगा यहाँ पे डिस्प्ले अभी बेने हो रहा है तो यहाँ पे disconnect कीजिए ठीक है और उसके बाद है data bit यहाँ पे भी as routine यहाँ पे आपने सिलेक्ट किये थे option उसी तरह यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है as routine parity है वहाँ पे आपको चेक करना है stop bit एक 1 by 1 चेक करना है ठीक है और hand shaking है वो भी यहाँ पे चेक करना है यहाँ पे चेक करने के बादे आप यहाँ पे connect करने जैसे ही यहाँ पे आपको weight दिखेगा यहाँ पे 50 के 100 के यहाँ पे weight दिखे उस weight को as it is रखना है और यहाँ पे जो भी setting होगी अभी suppose मैं देखता हूँ तो के हमारा comb कुन सा है तो के comb 1 और border rate याँ की bit rate को उन सा है तो 9600 चन्नू सो ठीक है और उसके बाद उसकी data bit क्या है तो के 8 और parity none stop bit 1 यह सारी option आपको याद रखने है या फिर आप इसका एक photo लेजिए ठीक है और यही setting आपको अपने software में करनी पड़ेगी तो इसका better option यह है कि आप इसका mobile से या इसका screenshot अपने desktop या mobile पे save कीज़े ठीक है तो यही setting अपने software में किस तरह से करेंगे तो मैं आपको अगले वीडियो में इस तरह डिखाऊंगा कि किस तरह से comfort bit rate और data bit की setting किस तरह से अपने software में कर सकते है ठीक है जै हीन